बिग बॉस 13 खत्म हो चुका है और इस शो को खत्म हुए भी काफी दिन बीत गए, लेकिन शायद ना तो फैंस के सिर से शो का खुमार उतरा है और ना ही इन कंटेस्टेंट्स के सिर से। बिग बॉस के घर में कंटेस्टेंट्स कई नए रिश्ते बनाते हैं, कुछ प्यार के, कुछ दोस्ती के, तो कुछ ऐसे रिश्ते जिनका शायद नाम नहीं होता। एक ऐसा ही रिश्ता है paras और mahira का, जिसको शायद सही नाम नहीं दे पा रहे हैं हमारे paras chhabra. mahira से बढ़ती नजदीकियों के कारण ही paras का अपनी गर्लफ्रेंड आकांक्षा से ब्रेकअप हुआ। दोनों की बॉन्डिंग बिग बॉस के घर में कैसी थी ये हम सभी जानते हैं, लेकिन शायद paras और mahira खुद इस रिश्ते को समझ नहीं पा रहे हैं कि इन दोनों के बीच है क्या।
mahira फ्रेंडशिप है, फ्रेंडशिप है। ऑफ कोर्स मैं mahira को बहुत मिस कर रहा हूँ क्योंकि 4 महीने तो हो ही चुके हैं उस घर में रहते रहते, और सेम अब उसी घर में ही वापस से जाना है, तो ऑफ कोर्स मैं उसको बहुत ज़्यादा मिस करने वाला हूँ।
दोनों एक दूसरे के बारे में कई बार पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पर बात करते देखे गए हैं।
paras मतलब लाइक उस घर में मेरा एक बड़ा सपोर्ट सिस्टम था। इनफैक्ट मैं भी उसकी थी।
यहाँ तक कि paras के शो mujhse shaddi karoge के घर में एंटर होने से पहले भी दोनों ने मुलाकात की थी। उधर mahira बाहर इंटरव्यूज में अभी तक paras के बारे में बात करती नजर आ रही हैं,
मैं उसको मिस अभी नहीं करी क्योंकि मैं कल ही उससे मिली और मैंने उसको कहा 36 आएंगी 36 आएंगी, तेरी वाली तो mahira ही लाएगी।
लेकिन हमारे paras मियां mahira को घर के अंदर मिस कर रहे हैं। हालांकि paras अपने लिए शो में दुल्हनिया ढूंढने निकले हैं, बावजूद इसके paras को mahira की ही याद सता रही है। paras को शो में अंकिता से कहते हुए सुना गया कि उन्हें शादी के लिए mahira जैसी लड़की चाहिए। जब अंकिता ने सवाल किया कि क्या mahira से प्यार करते हैं, तो paras का जवाब था कि हम सिर्फ अच्छे दोस्त हैं और मैं चाहता हूं कि हमारी दोस्ती हमेशा रहे। लेकिन अंकिता इस बात पर paras को टोकती हुई ये कहती हुई नजर आई कि आपकी आंखें कुछ और ही कह रही हैं। वैसे paras की शक्ल से तो साफ पता लग रहा है कि paras mahira को कितना मिस कर रहे हैं। तो क्या paras को सच में mahira से कभी ना खत्म होने वाला प्यार हो गया है? क्या इस शो के बाद paras mahira के साथ ही नजर आएंगे? इस शो में जो paras की दुल्हनिया बनेगी वो सिर्फ और सिर्फ दिखावे के लिए होगा, या फिर एंटरटेनमेंट के नाम पर ये स्टार्स वो सब करने को तैयार हैं जिसके लिए शायद इनका दिल इनका साथ ही नहीं दे रहा। अब इन सवालों का जवाब तो हमें पता नहीं, लेकिन हाँ इतना जरूर पता है कि इन दोनों की नजदीकियां इतनी थी कि शायद इन खूबसूरत बालाओं के आसपास होने के बावजूद भी हमारे संस्कारी प्लेबॉय कम संस्कारी ज्यादा बनते हुए सिर्फ और सिर्फ mahira की ही यादों में खोए हुए हैं। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हमें कमेंट बॉक्स में बताना न भूलें।
Don't forget to like, share and comment.